हेलो फ्रेंट्स मैं राहुल रंजन श्टडी इंडिया अड़्डा डिश्टल वफ लर्णिंग में स्वागत करता हूं दोस्तों जैसा कि आप लोग पता इस चैनल पे कंटिन्यू क्लासे एससी जेए का चल रहा है दोस्तों ध्यान दिजिएगा बहुत से स्टुडेंट कमें में जाकर देख सकते हैं दोस्तों यहां पे आप लोग को अच्छे लेवल का स्टडी में प्रवाइड होता है जिस तरीका से आरारवी जेए के लिए आप लोग का सबसे बेस्ट प्रवाइड करा गया था नॉन्टेक पार्ट से सिम उसी तरीका से एससी जेए का आपको देख लिए जगा सेसी जेए में वह भी आपको बेनिफिस्यल होगा आपको सेसी जेए के लिए इंभार्मेंट एंड एकोलोजी का यह नया वीडियो है जिसमें टॉप हंडेड कोशन हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों और आपको बता दें सेसी जेए का दो क्लासे डेली करने के लिए और आपको बता दें कि सभी टॉपिक आप लोगों करवा दिया जाएगा जैसे हैं यूगरफी का वी करवा दिया जा गाएगा इकनॉमी कहा एक्जाम में कोशन पूशे जाते हैं कंप्यूटर का भी करवाया जागा दोस्तों और आपका स्पोर्ट से भी आपको दो तीन कोशन दिखने को मिलता है इसलिए सभी टॉपिक को आपको एक्जाम से पहले सभी करवाया जागा बस आप लोग डेली हैविट बनाएए कि साथ सब्सक्राइब और गहंटी के बेलेकन को जरूर्ण कर लिजेगा क्योंकि गहंटी के बेलेकन रहेगा तभी चैनल पर जो स्टेडी में पुराइड होता है उसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मुआल तक पहुंचेगा और वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी लोग वी नाइन पीम डेली ठीक है चलिए हम लोग कोश्चन को सुरू करते साथ ही साथ सभी लोग कमेंट करते चलिएगा फर्स्ट कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा डिकंपोजर इंक्लूड अप घटकों में शामिल है क्या सामिल है आपको बताना है डिकंपोजर इंक इंक्टेरिया और फंगी यह दोनों जो है अब घटकों में सामिल है नेक्स्ट कोश्चन पर आईए कोश्चन है हाव मनी टाइप ऑफ लॉजकल पिरामीड और प्रजेंट इन एको सिस्टम पारिस्थित की तंतर में कितने प्रकार के पारिस्थित की पिरामीड होते हैं आउमनी टाइप ऑफ लॉजकल पिरामीड और प्रजेंट इन एको सिस्टम पारिस्थित की तंतर में कितने प्रकार के पारिस्थित की पिरामीड होते हैं कि करेक्टर की बात करते हैं ऑप्शन भी करेक्टर होगात तीन प्रकार को होते हैं नेक्स्ट कोश्चन पर आईए क देवलों कमेंट कीजिएगा नाइन्थ नम्मर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा नेक्स्ट कोश्चन बे आते हैं यही सब कोश्चन रिपीट होते रहते हैं आपके एक्जामों में इसलिए डेली हैविट बनाईए आपको यह सेशन इंजॉय करने के लिए बीच आप दफ फॉलविंग रिपरजेंट दे मोस्ट कॉंप्लेक्श ट्रॉपिक लेवल निम्लिखित में से कौन सा जटिल पॉस्टिक अस्तर को दर्साता है सविल अक्मेंट कीजिएगा जटिल पॉस्टिक अस्तर को कौन दर्साता है करेक्ट अंसर होगा आप्शन शी एकको सिस्टम पारिष्थित की तंत्र नेक्स्ट कोशन पर यह कोशन है फिल इन ब्लैंक्स इस दा इंट्रेक्शन इन वीच आप दफ फॉलोविंग स्पेसिस बेनिफिट अदर नाइदर हाम फॉर बेनिफिट सबलो कमेंट कीजिएगा एक एसी पारिष्थित की किरिया जिसमें एक जाती को लाब होता है और दुसरी को नहानी होता है नलाब होता है सबलो कमेंट कीजिएगा उसको क्या बोले जाता है उसको बोले जाता है दोस्तों ऑप्शन बी करेक्ट अंसर होगा कमेंसेलिज्म सह भोजीता आप्शन भी करेक्ट अंसर होगा नेक्स्ट कोश्चन पर यह भीचवान आवद फोलिविंग इस एन आउट्टो ट्रॉफ निमलिखित में से कौन सा स्वाप पोश्रीत है सभी लोग कुमेंट कीजिएगा श्वाप पोश्रीत कौन सा है दोस्तों चार आपके शामने दिख रहा है सभी को द्वारा कमेंट आने चाहिए करेक्ट अंसर होगा ऑप्शन भी एलगी सेवाल जिसको बोला जाता है निमलिखित में से कौन 3R का फूल फॉम है दोस्तों यह जो है अक्षर यामन पूछा जाता है याद कर लिजेगा सभी कोशन करवाया गया है और आरवी जेए में सभी लोग कुमेंट कीजिएगा करेक्ट अंसर की बाद करता ओप्शन ने करेक्ट अंसर होगा रेडियूस रियूज रिसाइकल थिरी आर का मतलब होता है रेडियूस रियूज रिसाइकल कम करना पुनह पर्योग करना और पुनह चक्रित करना नेक्ट कोश्चन पे ये कोश्चन ए निमलिखित में से किस पारिष्थित की तंत्र में व्यन्थिक छेत्र पाया जाता है शविलो कमेंट कीजेगा निमलिखित में से किस तंत्र में व्यन्थिक छेत्र पाया जाता है करेक्ट अंसर होगा option वी नमकीन पानी पर्ष्थ हित्की तंत्र में नेक्ट कोशन पे आते हैं कोशन यहाँ पे दो तीन जो है दोस्तों यहाँ पे हिंदी में इंकलूट कर दे हूँ क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण कोशन यह है क्या कहते हैं बहुत कम पानी में जीत रहने वाले पौधों को क्या बोला जाता है यहाँफिम महत्वपूर्ण कोशन है दोस्तों मिरित पसु से कीड़े हो रहा कीड़े से मेढ़ा को देन साप इस कोश्चन का कौन से सरिंखला आपको बताना है करेक्ट अंसर की बात करता ओप्शन बी करेक्ट अंसर होगा डेट ट्रिट्स अहार सरिंखला नेक्स्ट कोश्चन पर ये कोश्चन है अच्चुमिलेशन ओफ ए नंडिगरडेवल केमकाल प्रोग्रेशिवली एट इच ट्रॉफिक लेवल इज कोट परतेक पॉस्टिक अस्तर पर नश्ट नहोने योग रशायनों का शंचय कहलाता है करवाया गया है सभी कोश्चन दोस्तों करेक्ट अंसर होगा ऑप्षन और ब्रिध्धी करन और नेक्स्ट कोश्चन पर ये एटी नंबर कोश्चन भीच आवदा फॉलविंग जिए पईराश्याटिक फूड्चन निम्लेखित में से परोप जीवी खाद स्रिंखला कौन सी है सबले कुमेंट कीजेगा 18 नमबर कोचे आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा बीचे वाना आप दा फॉलोविंग कीजे पैराशाइटिक फूडशें 18 नमबर कोचे आपके स्क्रीन पर दिख रहा है करेक्ट अंसर होगा आप्शन ए ट्री के बाद फ्रूट इटिंग वर्ड एंड लाइशन वकाने के मतलब ब्रिक्च है ब्रिक्च के बाद आ रहा है दोस्तों फल खाने वाले पक्ची ठीक है उसके बाद जू तथा कीड़े आप्शन ए इस खाद स्रिंखला बिल्कुल करेक् खाद करक्षा को घास को किट खाता है किट को शांप खाता है क्या कौन खाता है को बताना है 19 नंबर और हो जन आप्ट के दिख रहा होगा घास को कीट खाता है कीट को मेढ़ा खाता है मेढ़ा को कौन खाता है मेढ़ा को शनेक खाता है शनेक को गडूर खाता है option D correct answer होगा यह खाद सरिंखला आपका correct answer होगा मेढ़ा सौरी शनेक next question पर आईए question of the following is grazing food chain निमलेखित में से कौन चारन खाद सरिंखला है सब्सक्राइब कीजिएगा चार option आपका screen पर दिख रहा होगा सब्सक्राइब के द्वारा कमेंट आना चाहिए कि सब्सक्राइब करें चलिए कमेंट कीजिए बहुत अच्छा question है correct answer की बात करते है 20 का right answer की बात करते है option भी correct answer होगा ग्रास को रैविट रैविट को कौन खाता है फॉक्स करने के मतलब घास को खर्गोष खाता है खर्गोष को लोमडी खाता है दोस्तों option भी correct answer होगा नेक्स्ट कोश्चन पर यह 21 नमबर कोश्चन पीरामीड क्या होता है 21 नमबर कोश्चन आपके screen पर दिख रहा होगा उर्जा पीरामीड क्या होता है सबके द्वारा कमेंट आना चाहिए करेक्ट अंसर होगा always upright होता है सदया उर्जा क्यों सदया उपर क्योर होता है उर्जा पिरामीड नेक्स्ट कोश्चन पर यह 22 नमबर कोश्चन आइडेंटिफाइक करेक्ट टाइप फूड चैन्स खात स्रिंखला को आपको बताना है द करेक्ट असर होगा आप्षण से grazing food chain चारन खाथ श्रिंखला है कि नेक्स्ट कोश्चन पर यह निमली खित में से किस पारिष्थित की तंत्र में सबसे धीक बायौमास पाये जाता है Came z question पर इस सभी question मत पूरे में फिर से repeat कर रहा हूं यह question आपको जाम में बहुत beneficial होने वाला है oil a spiral in a scene in which ecosystem तेल रिशॉव किस पाश्थित की तंत्र में देखा जाता है oil a spiral is seen in which ecosystem 24 नुमबर कोशन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा सब्सक्राइब किजिएगा करेक्ट अंसर की बात करता ओप्सन डी करेक्ट अंसर होगा मैरीन इको सिस्टम जल यह पाश्थित की तंत्र में नेक्स्ट कोश्चन पर आईए कोश्चन है विच्च आफ दफ फोलोविंग इस नोट ए मैन मेंड इको सिस्टम आपसे पुछा जा रहा है निमलिखी तुम्हें से कौन सा मानम निर्वित पाश्थित की तंत्र नहीं है फवलोग कुमंट कीजिएगा 25 नंमर कोश्टैंट आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा करक्टर की बात करते हैं ओप्सेंदी कर्रेक्टर होगा नेक्ट कोश्चन पर आते हैं दोस्तु 26 नमर कोशन वीच मंग दो फूलोविंग इको सिस्टम् है व इन्वर्टेड बायोमास पिरामीड निमले खित में से किस पाश्थित की तंतर का उल्टा जीवहर पिरामीड होता है 26 नमर कोशन आपके स्क्रीम पर दिख रहा होगा करेक्ट अंसर की बात करते हो, option C करेक्ट अंसर होगा, यहाँ पे मैरी निको सिस्टम और ग्रास लेंड, दोनों इस कोचन का करेक्ट अंसर होगा, जो student अभी दो वीडियो को like नहीं के, एक बार दिल से वीडियो को like करें दोस्तों, and WhatsApp ग्रूप में शेर करने कोशिश करें, ताकि सभी student को benefit हो सके, आपका एक like ही हम लोग को motivate करता, बेश्टर स्टेडिमेटर पुराइड करा आने के लिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे, SSC JE को ले करके, इसलिए आपका classes continue हुआ है, आप लोग like शेर जरूर किया किजिए, वीडियो को तिल लास्ट दि जरूर देखा किजिए, ग्रास लाइन एको सिस्टम है, जबीच टाइप आप बायोमास पिरामीड, सब लोग कमेंट कीजिएगा, मैदानी पारिष्थित की तंत्र का किस प्रकार का जीवभार पिरामीड होता है, 27 नमबर कोशन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, करेक्ट अंसर की बात करता option A, करेक्ट अंसर होगा, यह upright होता है, उपर की ओर होता है, नेक्स्ट कोशन पर यह टैगा, टैगा एक जायन, एक जायन, एक जामपल ओविच टाइप ओव एकोसिस्टम, इस कोशन को भीवे लगा करके रट लीजे, जिने याद नहीं है, वो याद कर लीजे, टैगा किस प्रकार के परश्थित की तंत्र का उदार हैं, दोस्तों, अक्सर जाओं में दिखने को मिलता है, करेक्ट अंसर होगा, टैगा फोरेश्ट एकोसिस्टम है, बन परश्थित की तंत्र है, औप्शन भी करेक्ट अंसर होगा, नेक्स्ट वन्टिनाइन नमबर कोशन पर यह, दा स्टडी ऑफ रिलेशन ऑफ एनिमल अन प्लान्ट टू दियर स्राउंडिं इस कार्ट, आस, पास के बातबरन में पश्णों और पौधों के समंद के अध्यन को क्या कहा जाता है, उसे क्या बोला जाता है, आप से पूछा जा रहा है, सब लोकुमेंट किजिएगा, करेक्ट अंसर की बात करते हैं दोस्तों तो करेक्ट अंसर आपसन ने करेक्ट अंसर होगा उसे ecology बोला जाता है पाश्थित की बिग्ञान बोला जाता है next question पर आते हैं next question आप से पुछा जारा है 30 number question पर ये who coined the term ecology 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 सब्द की रचना किसके द्वारा किया गया था सब्लों कमेंट कीजिएगा ecology सब्द के रचना किसके द्वारा किया गया था correct answer होगा option ने earnest हेकल के द्वारा option का बिलकुल correct answer होगा next question पर ये which of the following is not considered as a part of a biotic environment निम्में से किसे अजैविक पर्यावरन के एक बहाग के रूप में नहीं माना जाता है 31st number question आपके screen पर दिख रहा होगा correct answer होगा option ने प्लांट पौधा next question पर ये a living part of the organism environment is known as जीवानू के बातवरन के जीवित भाह को क्या कहते हैं correct answer के बात करते है option c correct answer होगा biotic factor जैविक कारक बोला जाता हुशे next question पर ये fill in the blanks is the process of restoring a forest that once exists but was removed at some point of time in the past यह परकिरिया कौन सी है जिसमें बन को फिर से लगाया जाता है जो पहले कभी मौजूद था और बाद में उससे नष्ट कर दिया गया उसे क्या बोला जाता है सब्लोकमेंट की जाएगा उसे दोस्तो री फोरेस्ट्रेशन पुनह बरनी करन बोला जाता है option b correct answer होगा थाड़ी फाइव नूम्बर कोश्चन पर यह इन द वायोश्पेर लिविंग बिंग आर इंटर रिलेटेड और इंटर डिपेंडेंट इच अधर फोर शर्भाईवल दिस लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम इज नोन एज मंडल में सभी जीवित जाती हों जीवित रहने के लिए दुसरे से प्रसपर श्रमंधित और निर्वर रहती है इस जीव अधारी तंत्र को क्या बोला जाता है सब लोग कुण किजिएगा शभी के द्वारा कमेंट आना चाहे उसे इको सिस्टम परी तंत्र बोला जाता है option में हैव कम इंटो दे हैविटेट फों इल्जबेर डूरिंग टाइम प्रियएड अंडर एक कंसुडरेशन फिलेंदी ब्लैंक उसी जाती के बैश्टियों की वर्षण क्या है जो दी गई शमय अब्धी के दौरान अवाश में कहीं और शे आये हैं उसे क्या बोला जाता है सेवलों कोईट की जगा 36 number question आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा उशे दोस्तों immigration बोला जाता है उत्प्रवाशन ठीक है option डी करेक्ट अंसर होगा immigration option डी को क्रेक्ट अंसर होगा नेक्ट कोश्चन पहते हैं 37 नम्बर कोश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा Kyogen है निमली खित में से कौन से परकार के पीड़ों को सुज परकास प्रेमी भिहड़ भी कहा जाता है इस कोश्चन को भीवें लगा करके रट लीजएगा नमलिखीत में से कौन से परकार के पेड़ों को सुझ परकास प्रेमी भेड़ भी कहा जाता है 37 का राइट इंसर की बात करते हैं Option B करेक्ट अंसर होगा आत्पोध भीद Option B का बिलकुल करेक्ट अंसर होगा Next question पर आते हैं Question है नमकीन पानी में उड़ने वाले पौधे को क्या कहा जाता है 39 नमबर question आपके स्क्रिंट पर दिखरा वगा Question नमलिखीत में से कौनशा परयावरन का एक जैब घटक नहीं है Correct answer होगा Option D इस question का Correct answer होगा next question पर आईये भारत में कितने पारिश्थित की hotspot है भारत में कितने पारिश्थित की hotspot है Correct answer होगा option C4 next question पर आईये 41 number question आपके screen पर दिखे रहे होगा Read data book content data of each of the following रेड़ डाटा बुक में निमलिखीत में से कौन सा डाटा पाया जाता है शविलो कुण कीज़ेगा 41 नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा एक कोश्चन महत्तवपूर्ण है इस सभी जो है और आरवी जेई में इसा कोश्चन बहुत पूछा गया था जो मैं म मास्टर वीडियो से मैक्सिमम कोश्चन आपसे सिर्फ उसी वीडियो से आयते हैं इसलिए डेली हैविट बनाएए आप लोग को वैश्य कोश्चन प्रवाइड करा रहा हूं जो की एकजाम के लिए बहुत ही कारगर सावित होगा करेक्टंसर होगा option C all endangered species 41 का राइट एंसर और ट्रॉपिकल रेन फोरेस्ट इन इंडिया आर मेंली डिस्टिब्यूटेड इन उश्ण कटी बंदिये बर्षा परचूर बंचेत्र भारत में मुख्य तक कहां पाये जाते हैं सब्सक्राइब 42 का राइट इंसर के बात यार्त option B करेक्ट इंसरों का बेस्टन घाट पश बोट लोग कंफ्यूज हो जाते हैं सब्सक्राइब कीजिए option B करेक्ट रोगा शमुंद्र डॉग इसका अवास अस्थल जो देखा जाए शमुंद्र है नेक्स्ट कोश्चन पर यह कोश्चन है रेडड डाटा बुक प्रोफाइड एन एकाउंट आप रेडड डाटा बु 45 नमबर कोश्चन वीच ओफ फॉलिविंग इस दे लार्जेस्ट मैंग्रोब फोरेस्ट नोट ओनली इन इंडिया बट इन द बर्ल्ड निम लिखीत में से कौन सा ना केवल भारत में बलकि दुनिया में सबसे बड़ा मंग्रोब मैंग्रोब जंगल है सब्सक्राइब कीज पश्रूब बिलुप्त हो गए है निमन में से कौन से परजाती के पश्रूब बिलुप्त हो गए है 46 नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा शवी लोकुमेंट कीजिएगा करेक्ट अंसर होगा ऑप्शन ए एसियाटिक चित्ता एसियाई चित्ता ठीक है बारत का कौन सा चेत्र परिश्थित की अति किरिया सील अस्थल होट्सपोट माना जाता है 47 नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा शवी लोकुमेंट कीजिएगा करेक्ट अंसर की बात करते हैं दोस्तों ऑप्शन शी करेक्ट अंसर होगा बेश्टन घाट नेस्ट कोश्चन पर फोटीएट नमबर कोश्चन दे लार्जेस्ट इस्टूरेंड मैंग्रोव फोरेस्ट इन द वर्ल्ड दुनिया के सबसे बड़े मुहाने का मैंग्रोव बन कहां इस्थित है सब्सक्राइब किजिएगा आप फोटी एट नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा करेक्ट अंसर होगा ऑप्शन शुंदर बन नेशनल पार्क शुंदर बन रश्ट्रे उद्ध्यान नेश्ट फोटी नमबर कोश्चन पे आए दा ग्रेट बरियर रिफ लोकेटेड ग्रेट बरियर रिफ कहां इस्थित है करेक्ट अंसर होगा ऑप्शन परेश्बी कोश्यान परशांत महाशागर में नेच्ट कोईच्चन पर यह कोँच्चन ए विच आफ फॉल्विंग याज माउडिश में बायो डिवर्शिटी निमली खीत में से अधिक्तम जय विवित्त किस्मय होता है यह लोग एधिकतम जय गिवेन एरिया इज वह एक दिये गए छेत्रफल में शिमित पर जाती कौन है शुवले कोंट की जाएगा फिप्टी टू नंबर को चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा करेक्ट रोगा ऑप्शन सी इंडेमिक इस्पेशिज अस्थानिक पर जाती ऑप्शन सी करेक्ट रो में किस स्थान पर परियोजी समेलन में और जोन कम करने वाले रशायनों को परियोग पर परतिबंध लगाया गया था वह कौन सा था दोस्तों वह आप से पुछा जा रहा है करेक्ट रोगा यह करेटंसर की बात करता option B क्रेक्टिंसर मीट्रैल प्रोड क्रोडोकोल और इसन भी कोश्चन दोस्तों आपको HRB के जांक में पुछा गया था यह नेक्स्ट कोश्चन पर आते हैं विच यार डिड क्योटो प्रोटोकोल केम इंटो फोस्ट ये भी कोश्चन इस और आरवी जैसी बीट्टू में पुछा गया था क्योटो प्रोटोकोल किस बर्ष में अमल में लाया गया था सेवलो कुमेंट कीजएगा 54 का राइट एंसर की बात करते हैं ओप्शन बी करेक्ट एंसर होगा 2005 में नेक्स्ट कोश्चन पर आते हैं कोश्चन है क्योटो प्रोटोकोल क्योटो प्रोटोकोल का पर्थम सिखर से मेलान आयोजित हुआ था कहां आयोजित हुआ था वो आपसे पूछा जा रहा है यह दोस्तों ग्रीन हाउच एमिशन से रिलेट करता है 55 का राइट अंसर के बात करते हैं सब्लेकुमन कीज़ेगा करेक्ट अंसर होगा जापान में यह आयोजित हुआ था नेक्ट कोछिन बाते हैं बासेल समेलन का मुख्य उदेश क्या था शब्लेकुमन कीज़ेगा करेक्ट अंसर होगा ऑप्शन वी जाप विवित्ता का संरच्छन शब्लेकोंचन महत्वपूर्ण है वीडियो को लाग तक जरूर देखेगा क्योटो प्रोटोकॉल का मुख्य उ करेक्ट अंसर होगा option D जलवाई उपरिवर्थन से रिलेट करता है नेक्ट कोश्चन पर यह 58 नंबर कोश्चन मुनेटरिल प्रोटोकोल इस रिलेटे टू भीच आफ फॉलॉविंग मुनेटरिल प्रोटोकोल निम्लिखी तुमें से किसे श्रमंदीत है से विलोगों कीज़े पर यह मीशन ऑफ रेमेशर कंवेंशन इस टू कंजर रामशर शमेलन का उदेश क्या था इस रभी प्रोटोकोल कंवेंशन एक कोश्चन एक जाम के लिए महत्तोपूर है दोस्तों याद कर लिजेगा करेक्ट असरोगा बेटलेंड आद्र भूमिशे रामशर शमेलन यह ज याद कर लेना होगा यह तीनों बहुत ही महत्तपूर है यहां में दिखने को जरूर मिलेगा सवी लोग कमेंट किजिएगा 50 कौन सा कोशन नंबर है 50 60 को बेशल समेलन कहा हुआ था यह हुआ था दोस्तों खतरनाक अपशिष्ट पधार्थ के स्थानांतरन के लिए 1000 अस बेस्ट डेमिंग मुनेट्रियल प्रोटोकोल की बात करते हैं, मुनेट्रियल प्रोटोकोल ओजोन लेयर से रिलेट करता है, ठीक है, याद कर लिजएगा, क्योटो प्रोटोकोल किसे रिलेट करता है, ग्रीन हाउश गैस से रिलेट करता है, यानि option के अनुसार, इस question का correct answer, option C होगा, 60 का, नेक्स्ट कोच्चन पर आईए, 61 नंबर कोच्चन रियो शम्मिट इस असुसियेटेड विद, रियो शीखर समिलान का शमंद किस्से है, रियो शम्मिट इस रिलेटेड विद किस्से समंदी थे दोस्तों, रियो का correct answer होगा, option A, इस question का बिल्कुल correct answer होगा, Convention of Biological Diversity, Convention of Biological Diversity, option A, कोच्चन का बिल्कुल correct answer होगा, नेक्स्ट कोच्चन पर 62 नंबर कोच्चन, इस कोच्चन को भी विविय करके याद कर लिजेगा, 62 का रियो शम्मिट इस कोच्चन को भी विविय करके याद कर लिजेगा, 62 का right answer की बात करते हो, option A, correct answer होगा, ये था monetary protocol, option A, correct answer होगा, 63 नंबर कोच्चन पर ये, 63 नंबर कोच्चन, name the international treaty designed to protect the ozone layer from CFC, CFC से ozone परत को बचाने के लिए त्यार की गई अंतराष्टी संधी का नाम बताईए, सेवलो कुमेंट कीजिएगा, उसे क्या बोले आता है, दोस्तों, monetaryal protocol बोले आता है, option B, इस कोच्चन का बिलकुल correct answer होगा, next question पर ये, क्योटो protocol is associated with, क्योटो protocol का शमन्द किस से है, सेवलो कुमेंट कीजिएगा, बहुत ही महत्तपूर्ण ये से भी protocol है, option B, क्योटो कोच्चन का बिलकुल correct answer होगा, next question पर आते हैं, first country to impose carbon tax is carbon शुल्क लागु करने वाला परथम देश कौन सा है, इस कोच्चन को भी याद कर लिजेगा, बहुत ही फेमस कोच्चन है, environment statutory कोच्चन उठाया जाता है, correct answer होगा, option D, New Zealand, next question पर 67 number question आप से पूछा जा रहा है, the United Nation Green Climate Fund is headquarter in which country, कहने का मतलब शंजुक्त राष्ट ग्रीन जलवाई कोच्च का मुख्याला किस देश में है, से लोकमेंट कीजेगा, correct answer होगा, option is South Korea, दक्षीन कोरिया में, ठीक है, the United Nation Green Climate Fund is headquarter in which country, South Korea, next question पर ये रामशर्श मेलन का मुख्यु देश क्या, शाइद ये कोच्चन रिपीट हो गया, दोस्तों, ये होगा, आद्र भूमी संगरच्चन से, next question पर 69 नमबर कोच्चन, what is the symbol of WWF World World Life Fund, WWF विश वन जीवन निधी का परतिक सिम्मल क्या है, दोस्तों, 69 नमबर कोच्चन, आपके श्क्रीन पर दिख रहा होगा, से वलो कमेंट कीजिएगा, option C करेक्टन सरो होगा, लाल पांडा, रेड पांडा, next question पर ये, 17 नमबर कोच्चन, man and the biosphere program, A में भी, फॉर्मली लाउंच बाइ युनेस को, ये अक्षर की जाओं पुछा जाता है, A में भी किसके द्वारा लाउंच किया गया है, ये आपको पता होना चाहिए, युनेस के द्वारा लाउंच किया गया था, ये कब लाउंच किया गया था, वो आपसे पुछा जा रहा है, man and the biosphere program, ये अक्षर फूल फॉर्म याद कर लिजएगा, अक्षर फूल फॉर्म भी जाम में पुछा जाते है, युनेस को द्वारा अब चौरक की रूप से किस बर्ष में शुरू किया गया था, सब लोग कमेंट किजएगा, सेवंटी नमबर कोश्चन आपके सिर्ण पर दिख रहा होगा, करेक्ट अंसर होगा, आप्षेन भी उनीश्व एक सतर में, और जो स्टूडेंट अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कि, फड़ा फट कर दीजे, वीडियो को लाइक यहों कि, आप लोग का यह एक लाइक ही हम लोग को मोडिवेट करता है, दोस्तों, आपको बेहतर स्टेडि मेडियो प्रोइड कराने के लिए, इसलिए लाइक शेयर जरूर किया कि जिए मेरे दोस्त, 71 का कोश्चन है, मॉनेटरिल प्रोटोकोल का उदेश, क्या है, यह कोश्चन भी साइद रिपीट हो गया है, क्या है दोस्तों, वो जो उन परत का सनच्छन है, नेक्स्ट कोश्चन पर यह 72 नमबर कोश्चन है, इन भीच यह श्पेशल क्लाइमेट के फंड वाज इस्टैबलिस, विशेश जलवाय परवर्धन नीदी किस बर्ष में स्थापित किया गया था, महुत फिमस कोश्चन है, सेविलो कमेंट कीजिएगा, सेविलो कमेंट करें, 72 नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, चलिए 72 का राइट अंसर सेविलो कमेंट करें, करेक्ट अंसर होगा, ऑप्शन सी 2001 में, नेक्ट कोश्चन वे 73 नमबर कोश्चन, भीच आफ दफ फोलोविंग आइसलाइन्ड इज अंडर डाइरेक्ट ट्रीटेड आफ राइजिंग सी लेवल डिव टू क्लाइमेट चेंज, हैज अपियर फोर हेल्प वर एउरोपियन लेडर, जलवायू पर बढ़तन के कारण बढ़ते हुए, शमुंदर अस्तर के खत्रे के अंतरगत निमलीखित में शे कौन सा दीप शमू आता है, जिसे एउरोपियन निताओं के शहायता शे अपील की है, शेवंटी थर्ड नमबर कोश्चेन आपके स्क्रिंट पर दिख रहा होगा, उसके तुबालू आइसलेंड बोला आता है दोस्तों, तुबालू, नेक्स्ट कोश्चेन पर आईए, 74 नमबर कोश्चेन निमलीखित, इसको मिलान कीज़े दोस्तों, मिलान करना है, सब लोग मिलान कीज़े, 74 का महुत पूण कोश्चेन है, करेक्ट अंसर होगा, कानहा क्या है दोस्तों, कानहा किस लिए है, कानहा बाग के लिए है, 74 हां, कानहा सेर के लिए है, कानहा किस लिए है, famous, कर्एक्र तरहां कानहां दोस्तों बाह यह ठीक है काजी रंगा किसके लिए है काजी रंगा एन्गा गैंडा के लिए फिमस है गीर राश्ट्रिय उद्ध्यान किसके के लिए यानि option बीस कोश्चन का करेक्ट अंसर होगा नेक्ट कोश्चन पर 75 नंबर कोश्चन निमलिखित में से कौन जैब निमने किरनी है बायो डिगर डेवल नहीं है 75 का राइट अंसर की बात करते हैं सिर्फ सीसा है जो दोस्तो बायो डिगर डेवल नहीं है option is question का करेक्ट अंसर होगा नेक्ट कोश्चन पर यह कोश्चन है दबुक्षा टाइगर रिजर्व द्यान दिजएगा दबुक्षा टाइगर रिजर्व यह लोकेटेड भीच आप फोलोविंग अस्टेट बुक्षा टाइगर रिजर्व निमलिखित में से किस राज में इस् इंडिया निमलिखित में से कौन एक भारत के अरक्षित जय मंडल नहीं है सेवन्टी सेवन नमर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहागा शविले कुम्ट किजएगा सेवन्टी सेवन कर आइट एंसर होगा आप्शन एक गीर सेंट इस नमर कोश्चन पर यह चापेणेर पावागढ चापेणेर पावागड आर्चियो लॉजिकल पार्क इस लोकेटेड़ इन चापेनेर पावागढ पुरातत्व उद्धान कहां इस्तित हैं सेवन्टी एट नमर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहागा सेविले रिजर्ब फोर भीच आव दफोलेविंग शरीषका और अंथम्भोर निम्लिखित में से किसका सुरक्षित अस्थान है कि शेवले कुमेंट कीजेगा करेक्ट असरोगा यह जो है टाइगर के लिए यह रिजर्ब छेतर है ऑप्शन सी करेक्ट असरोगा कि एटी नम्मर कोशन इस ती थे दोस्तों कौन सा अभ्यारन है कौन सा रश्ट्रिय उद्यान है करेक्ट अंसरोगा ऑप्शन भी सरिषका नेशनल पार्क सरिषका रश्ट्रिय उद्यान इस अभी महत्तवपूर्ण अक्षर जाओं में दिखने को मिलता है और एक दो कोशन इससे भी आपको नेशनल पार्क ही लोकेटेट इन भीच स्टेट बांधवगण रश्ट्य उद्यान की सिराज में इस्तित है इस एड़कोंट किजिएगा बांधवगण नेशनल पार्क ही लोकेटेट इन भीच श्टेट ऑगा मध्य परदेश ऑप्सन 20 कोशन का करेक्ट अंसर होगा काने का मतलब दोस्तों निमलिखित में से किस से राज में डंपा टाइगा रिजर्व इस्तित है 82 नमबर कोच्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा श्रेवी लोकमेंट किजिएगा डंपा टाइगा रिजर्व दोस्तों मिजोरम में इस्तित है आप्शन सी कर्रेक्ट अंसर होगा नेक्स्ट कोच्चन पर यह 83 नमबर कोच्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कानहा नेशनल पार्क शेर्विंग दर रियर और आलमोस्ट इक्स्टिंग्ड स्बेसिस आप देश्वैंप डियर अलसो नोन है कानहा रश्रिय उद्यान दल्दली हीरन के ओदुरलव और लगवग बिलूप्ट पर जातियों को बचाने वाला है जिसे इस रूप में जाना जाता है किसके रूप में जाना जाता है वह आप सब पुछा जा रहा है उसको दोस्तों बारश रिंगा आप्शन का बिल्कुल करेक्टन सर्व होगा नेक्स्ट कोशन पर 84 नमर कोशन आपके स्क्रिन पर दिख रहा होगा परियार नेशनल पार्किन विच मॉन्टेन रेंज इस कोशन को भीवे यह करके याद कर लिजेगा बहुत वारी कोशन पूछा गया परियार नेशनल पार्किस परवर्श रिंखला में है सब लोगों किजेगा परियार नेशनल पार्किस परवर्श रिंखला में है करेक्ट नसर होगा option D, बेश्टन घाट पुस्चिमी घाट में नेक्ट कोईचन पर ये पेरियार रिजर्ब टाइगर टाइगर रिजर्ब इन वीचे स्टेट, पेरियार टाइगर रिजर्ब की सिराज में इस्थित है ये है दोस्तो केरला में पढ़ता है option श्री करेक्ट नसर होगा नेक्ट कोईचन पर ये सबरी माला इज हिंदू पिलिग्री में एज सेंटर लोकेटेड इन वीच टाइगर रिजर्ब इरिया सबरी माला एक हिंदू तिर्थ छेत्र है वह किस बाग अभ्यारन छेत्र में इस्थित है सबरी माला बहुत ही फेमस कोईचन है करेक्ट नसर होगा option शी पेरियार रिजर्ब में ठीक है दोस्तो option शी कोईचन का करेक्ट नसर होगा सुन्दर बन टाइगर रिजर्ब किस राज में इस्थित है सब्सक्राइगा 87 नमबर कोईचन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा करेक्ट नसर होगा option भी बेश्ट बंगाल पहस्चिम बंगाल में नेक्स्ट कोईचन पर 88 नमबर कोईचन आप से पुछा जा रहा है ध्यांस देखिएगा अस्याटिक ब्लैक बियर एंड श्नो लिपोर्ड इज फांड इन भीच आफ फॉल्विंग पैलेश इस्याई काले भालू हीम तेंद वे निमलीखी तस्थानों में से कहां पाये जाते हैं शबलो कमेंट की जगा 88 नमबर कोईचन आपके स्किन पर दिख रहा होगा करेक्ट अंसर की बात करते हैं ऑप्शन बी करेक्ट अंसर होगा नंदा देवी और भैली और फ्लावर नेशनल पार्क नंदा देवी और फूलो की घाटी राष्ट्रे उद्ध्यान महराष्ट के चंदरपुर जीले में सबसे पुराना और सबसे बड़ा राष्ट्रे उद्ध्यान है वो कौन सा है शबलो कमेंट की जगा 89 नमबर कोईचन करेक्ट नसर होगा तडोवा अंधहरी टाइगर परुजेक्ट अउप्शन एस कोईचन का बिलकुल करेक्ट नसर होगा नेश्ट कोईचन पर ये केवलादेवराष्ट्रिये नेशनल पार्क कहां इसतीसर को भी याद कर लिजयेगा अक्षर हीजावों में दिखने को मिलता है केवला देव राश्ट्री एउद्यान कहा है दोस्तो राजस्थान में है 90 का डी करेक्ट इंसर होगा राजस्थान केवला देव गहाना नेशनल पार्क इन राजस्थान वाजफरमली कॉल्ड आई राजस्थान के केवला देव गहाना रष्ट्रिय उद्ध्यान को पहले किस नाम से बुलाया जाता था वो आप से पुछा जा रहा है करेक्ट अंसरोंगा ऑप्शन सी भरतपुर पक्षी अभ्यारन भरतपुर बर्ड सेंचूरी के नाम से जाना जाता था नेश्ट कोश्चन पे ये 92 नंबर कोश्चन सिंपली पाल रिजर्व इन भीच एस्टेट सिंपली पाल टाइगर रिजर्व किस राज में इस्थित है माझस फ्यार बाई फुर्ट कोश्चन बहूत ह स breaths यही कोश्चन आपको और थाम में दिखने को मिलेगा अन्ना मलाईट टाइगर रिजर्व इन वीच एस्टेट 93 नमबर कोश्चन आपके सिन पर दिख रहा होगा शबलो कुमेंट कीजेगा ये तमिल लाड़ो में आप्शन सी करेक्ट अंसर होगा नेक्ट कोश्चन पर ये पन्ना नेशनल पार्क इन वीच एस्टेट पन्ना राष्ट्री उद्यान किस राज में इस्टीता है सब लोग कुमेंट कीजेगा करेक्ट अंसर होगा आप्शन शीक गुजरात राज में नेक्ट कोश्चन पर ये 96 नमबर कोश्चन वीच पार्क अलसो सेर इस बाउंडरी विथ बंगलादेश कौन सा उद्यान बंगलादेश के साथ भी सभी सिमाओं को शाजा करता है करेक्ट अंसर होगा आप्शन ए सुन्दर मन राष्ट्रे उद्यान नेक्ट कोश्चन पर ये इंद्रावती टाइगर रिजर्व इन भी जेस्टेट इंद्रावती टाइगर रिजर्व किस राज में इस्थित है करेक्ट अंसर की बात कहता हूँ आप्शन सी करेक्ट अंसर होगा 36 गड़ राज में नेक्ट कोश्चन पर ये दोस्तों कोश्चन है दान डेली बिल्ड लाइफ संचॉरी इन भी जेस्टेट डान डेली बन जी वह व्यारन किस राज में इस्थित है से लो कुमेंट कीज़ेगा करेक्टनसर की बात करते ऑप्सन डी करेक्टनसर होगा करनाट का राजी में नेक्स्ट कोश्चन पर आए एक कंचण जंगा नेशनल पार्क इस अलसो नोन अज कंचन जंगा राष्ट्रिय उद्यान जिसे कंचन जंगा बावस्पेर भ्यारन भी कहा जाता हुआ इस्तित है कहा इस्तित है दोस्तो 99 नंबर कोचन यह है शिक्की में option C is question का बिल्कुल correct answer होगा next question पर यह कंचन जंगा राष्ट्रिय उद्यान कहा इस्तित है यह सेम कोचन आ गया है यह है दोस्तों हिंड्रिड का राइट एंसर ऑप्सन डी करेक्ट एंसर होगा शिक्की में आज का session यहीं पर शवाब्त किया जाता है दोस्तों आप लोग comment करके एक फिडिव एक जरूर दिया किजिए कि session आप लोग को कैसा लगा इसका पीडियो के लिए आप लोग टेलिग्राम पे जॉइन करके वहां से डॉनलोड कर सकते हैं और जो वीडियो को लाइक नहीं किये कर दीजिए फड़ाफ़ड वीडियो को लाइक एंवाट्सप ग्रूप में शेयर करने कोशिश किए ताकि शे इस तरीका से गौवर्मेंट सेक्टर करना चाहते हैं कर लिजिए चैनल को सब्सक्राइब घंटी की बेल एकन आउन कर लिजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे हैं टाइमिंग में इसका जो है दोस्तों इससे जाई का मैं फिर से बता रहा हूं टाइमिंग है ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद